Hello everyone, welcome back to Believe eLearning. आज हम बात करेंगे class 11th UP board subject English के ऊपर। 22-23 सेशन का लेटेस्ट syllabus अपडेट हुआ है अभी एक ही दो दिन पहले आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे यूपी बोर्ड की। लास्ट ईयर जैसे कि आपका syllabus था वो जो है रिड्यूस था, 30% रिड्यूस कर दिया गया था, 70% का कोर्स आना था। सेम इस बार भी यही पैटर्न यूपी बोर्ड ने फॉलो करा है। थोड़ा सा बर्डन आपको के का रिलीज़ करने के लिए हर एक सब्जेक्ट में आपको 70% कोर्स प्रिपेयर करना है, 30% आपका कट हो गया है। तो देखते हैं क्या पैटर्न रहने वाला पेपर का, क्या syllabus रहने वाला है। ऐसे ही आपके हर सब्जेक्ट की वीडियो, जो भी syllabus है आपका, physics, chemistry, accounts, commerce stream से है, कोई भी स्ट्रीम से है आपका, वो वन डे टू डे आपको अपडेट करा दिया जाएगा। तो क्लास 11th English सब्जेक्ट पर अगर बात करी जाए तो English में जो आपका सबसे पहला सेक्शन रहेगा वो आपका रहेगा रीडिंग सेक्शन। अब रीडिंग सेक्शन में क्या रहेगा, रीडिंग सेक्शन आपका रहेगा 12 नंबर का, 12 मार्क्स का, जिसमें एक लॉन्ग पैसेज आएगा जिसमें आपको 3 शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे वो आंसर करने होंगे और 2 आपके वोकैब के क्वेश्चन होंगे, वोकैबुलरी के क्वेश्चंस होंगे। तो जो आपके 3 क्वेश्चंस आएंगे वो थ्री थ्री मार्क्स के होंगे, यानी कि 9 मार्क्स के आपके शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे। और ये जो वोकैब आएगी, वोकैबुलरी आएगी, वो 1.5 की एक होगी और दूसरी भी 1.5 की होगी। टोटल ये 3 मार्क्स है, यानी कि वोकैब आपका सेक्शन ए से, रीडिंग सेक्शन से 3 मार्क्स और जो शॉर्ट क्वेश्चन है 3 मार्क्स के आएंगे 3 क्वेश्चन, यानी कि 12 मार्क्स आपका यहाँ से बनेगा। देन आप आओगे राइटिंग सेक्शन में, तो राइटिंग सेक्शन में आपका जो वेटेज बनेगा वो 20 नंबर का, 20 मार्क्स का बनेगा। इसमें आपको report writing, note making and summary, report writing और नोट मेकिंग में आपको ऑप्शन मिलेगा और समरी आएगी, वो आपका रहेगा 5 नंबर, 5 मार्क्स का। एसे और आर्टिकल राइटिंग में भी आपको ऑप्शन मिलेगा जो कि 10 मार्क्स का रहेगा। और letter to the editor and complain letter, इसमें भी ऑप्शन रहेगा, वो आपको मिलेगा 5 मार्क्स। यानी कि रिपोर्ट राइटिंग और नोट मेकिंग में ऑप्शन रहेगा, समरी आएगी आएगी 5 मार्क्स, एसे और आर्टिकल में ऑप्शन रहेगा 10 marks, letter to the editor या कंप्लेन लेटर, इन दोनों में से एक आएगा, वो भी आपका रहेगा 5 मार्क्स। तो ये राइट, राइटिंग सेक्शन, सेक्शन बी से रहेगा जो कि आपका रहेगा 20 मार्क्स का। देन मूव करें थर्ड पे, हमारा सेक्शन सी ग्रामर आएगा। ग्रामर आपका बनेगा वेटेज टोटल 28 मार्क्स का, जिसमें आपके 10 क्वेश्चंस होंगे, एमसीक्यू भी होंगे और वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस भी होंगे। एमसीक्यू पर भी बेस्ड होगा और वेरी शॉर्ट भी होंगे।
अब ये आपके नरेशन, सिंथेसिस, ट्रांसफॉर्मेशन, सिंटैक्स, इन सारी चीज़ों पे आएंगे, synonyms, antonyms, one word substitution, homophones, इस तरीके से आपके इन पर्टिकुलर टॉपिक्स पे कोई भी 10 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, वो एमसीक्यू भी हो सकते हो, वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस भी हो सकते हैं। ये जितने भी 10 क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो टू टू मार्क्स के होंगे, 10 क्वेश्चंस होंगे, टोटल 20 मार्क्स बनेंगे। और फिर आपका ग्रामर के अंदर ट्रांसलेशन आएगा Hindi to English, 7 to 8 words का आएगा, सेंटेंसेस का आएगा, 8 मार्क्स वहां से आपके बनेंगे। तो 20 मार्क्स आपके ये नरेशन वगैरह के हो गए और ट्रांसलेशन हिंदी टू English के 8 मार्क्स, एट, 28 मार्क्स आपका ग्रामर बनेगा। देन आप आएंगे सेक्शन डी लिटरेचर पे। लिटरेचर में आपकी टेक्स्ट बुक हॉर्नेबल होगी जिसमें प्रोज और पोएट्री, और दूसरी आपकी सप्लीमेंट्री बुक होगी। आपका ये जो सेक्शन डी लिटरेचर है वो बनेगा 40 मार्क्स का। अब ये 40 मार्क्स का जैसे प्रोज है, प-, जो आपका स्टोरी सेक्शन है, इसमें एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, पूरा का पूरा एक बड़ा सा लॉन्ग क्वेश्चन आएगा जो आपका 7 मार्क्स का होगा, एक ही आएगा, कोई ऑप्शन नहीं, लॉन्ग क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा। और दो आपको शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 4 4 मार्क्स के, तो 7 मार्क्स का लॉन्ग क्वेश्चन और दो शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाएंगे 4 4 मार्क्स के, 8 मार्क्स आपका यहाँ से बनेगा। देन पोएट्री में, पोएट्री में आपको पोएट्री से ही कोई वो दिया जाएगा, पोएट्री एक दी जाएगी, उसी से कोई भी 3 क्वेश्चंस आपको आंसर करने होंगे। दो जो आपके थ्री थ्री दो दो नंबर के बन जाएंगे, वो 6 नंबर। एंड देन आपका सेंट्रल आइडिया, सेंट्रल आइडिया भी आपका पोएम से ही होगा, 4 मार्क्स का। ये जो सेंट्रल आइडिया है इसी में आपको फिगर ऑफ स्पीच भी पूछी जाएगी। टू बी नोटेड, ये जो आपका सेंट्रल आइडिया है क्वेश्चन नंबर 10, इसी के अंदर आपको फिगर ऑफ स्पीच पूछी जाएगी। फिगर ऑफ स्पीच जो हमारे अलंकार होते हैं, 8 होते हैं, इन्हीं में से आपको figure of speech, uh, central idea के ही अंदर पूछी जाएगी, कहीं ना कहीं किसी, किसी ना किसी टर्म से रिलेटेड। देन आपका सप्लीमेंट्री स्नैपशॉट, इसमें क्या होगा, सेम एज जैसा आपका ऊपर था वही यहाँ पर है। यहाँ पर भी एक लॉन्ग क्वेश्चन आपको मिलेगा 7 मार्क्स का और दो शॉर्ट क्वेश्चंस होंगे 4 4 मार्क्स के, 8 मार्क्स आपका यहाँ से बनेगा और एक लॉन्ग क्वेश्चन 7 मार्क्स, ये आपका पूरा का पूरा रहेगा। अब आपके ये चैप्टर्स हैं जैसे the portrait of lady, lady, we are not afraid to die, discovering to the sun, landscape of the soul, इस तरह द फोटोग्राफ, इस तरह के the voice of rain, childhood, ये सारे आपके चैप्टर्स कवर होंगे। तो आपका ये जो लेटेस्ट syllabus है यूपी बोर्ड का, ये आपका 22-23 सेशन का है, क्लास 11th English UP board का। 30% रिड्यूस है, सिर्फ 70% ही आपको पढ़ना है। जो पैटर्न दिया गया है उसी पैटर्न पे आपका पेपर आएगा। आगे आपको नेक्स्ट जो भी सब्जेक्ट्स मिलेंगे उनको लेकर हम मिलेंगे। Till then like comment share करना मत भूलिएगा। Till then keep learning with Believe eLearning. धन्यवाद।